हेलो किड्स, आज हम पढ़ेंगे chapter 10 North India Delhi, Bharat के नॉर्थ नॉर्थ पार्ट, ठीक है, मतलब उत्तरी इंडिया, इसमें Delhi आती है, ठीक है। लोकेशन ऑफ Delhi, Delhi कहाँ स्थित है, ठीक है। Delhi is the capital of India. It is located in the northern part of India on the banks of river Yamuna. The city is surrounded by Haryana on three side and by Uttar Pradesh on the east. Delhi is divided into two parts, Old Delhi and New Delhi. Most of Old Delhi lie along the Yamuna River. Delhi has grown over the year. The official name of the city is National Capital Territory of Delhi या National Capital Region. Delhi is one of the four metropolitan metropolitan city of India. Delhi जो है वो भारत की राजधानी है, कैपिटल है, ठीक है। और ये कहाँ स्थित है? उत्तरी भाग में, ठीक है। इंडिया के कौन से भाग में स्थित है? उत्तरी में। और यहाँ पे नदी, बहुत सारे नदी है, जैसे यमुना नदी है। और ये सिटी जो है वो हरियाणा के जो थ्री साइड है उससे और उत्तर प्रदेश जो पूर्व में है उससे क्या हुआ है, वो सराउंडेड है, ठीक है। Delhi कितने भागों में डिवाइडेड है? दो भागों में, पुराना Delhi और नया Delhi, ठीक है। बहुत से क्या है, नदी जो है कहाँ पे है? पुरानी Delhi में बहती है, ठीक है। Delhi क्या है, दिनों दिन क्या कर रहा है, वो बहुत ही विकसित हो रहा है, ठीक है। और इसका ऑफिशियल नेम क्या है? National Capital Territory of Delhi या फिर नेशनल कैपिटल रीजन, ठीक है। राष्ट्रीय Delhi का क्या बोलते हैं, Delhi का राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बोलते हैं या फिर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बोलते हैं। किसको? Delhi को, ठीक है। ऑफिशियल नेम इस इस शहर का, ठीक है। Delhi एक ऐसी जगह है जिसमें चार, जो चार महानगर भारत का है, ठीक है, सॉरी भारत के चार महानगरों में से एक क्या है, Delhi है। क्लिमेटिक कंडीशन, ठीक है। Delhi has very extreme climate. The summer season is Delhi last from April to October. Some month are very hot and dry in which a hot and dry. Climatic condition मतलब जलवायु की स्थिति, जो Delhi है वो उसका बहुत ही एक्सट्रीम है वहाँ की जलवायु। और जो समर सीजन है वो उसमें अप्रैल और अक्टूबर, अप्रैल से लेके अक्टूबर तक क्या रहते हैं, समर सीजन होते हैं, ठीक है। सम मंथ क्या होते हैं, कुछ महीने बहुत गर्म होते हैं और सूखे होते हैं। और इसी में क्या होते हैं, गर्म और सूखे, गर्म और शुष्क हवा चलती है। गर्मी के सीजन में चलते हैं कि नहीं चलते हैं? चलते हैं ना। तो मैं monsoon arrive during the month of July and August. और मानसून कब पहुंचते हैं, कौन से महीने में? जुलाई और अगस्त में पहुंचते हैं। और नवंबर से, November to February Delhi experiences cold winter. और नवंबर से फरवरी तक यहाँ पे क्या रहती है, ठंडी रहती है। Winter are Bitterly cold as the cold wave from the northern mountain blow across the area. और यहाँ पे जो उत्तरी पर्वत है इसमें से ठंडी हवा चलती है, इसी कारण यहाँ पे क्या होता है, ठंडी लगती है, ठीक है। हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंट ऑफ Delhi, ऐतिहासिक महत्वपूर्ण है Delhi में, ठीक है। It is one of the most ancient and historic city of India. It has been it has been the land of mighty empire and powerful kingdom. Delhi became the capital of modern India in 1947. Since ancient day, the city has always been the seat of the Indian government. Both the Mughals and the British built beautiful monuments. The Mughals and the British settled here for the longest period on time. When India became republic on January 26, 1950, Delhi was declared a union, union territory. Since New Delhi is the capital of India, all the important buildings of India such as Parliament House, Rashtrapati Bhavan and Supreme Court are located here. Embassies of other countries are also situated here. These offices, uh, offices represent their countries. The president, the prime minister and the other minister live. Delhi जो है वो भारत का पुरानी और ऐतिहासिक क्या है, सिटी है, ठीक है। यहाँ पे जो क्या थे, बहुत ही पावरफुल किंगडम रहते थे और Delhi के कैपिटल बनने से पहले, ठीक है, राजधानी बन कब बना, 1947 में। उससे पहले क्या था, यहाँ पे जो मुग़ल थे और इंडियन गवर्नमेंट तो थे, लेकिन कौन-कौन यहाँ पे थे, मुग़ल और ब्रिटिश जो है वो यहीं पे शासन करते थे, ठीक है। और ये लोग यहाँ पे बहुत लंबे समय तक यहाँ पे अपना शासन जमा के रखे थे। फिर जो हमारा देश है वो गणतंत्र हुआ कब, 26 जनवरी 1950 को जो Delhi था वो गणतंत्र भी हो गया और स्वतंत्र, सॉरी, जो Delhi है वो रिपब्लिक हुआ कब, 26 जनवरी 1950 को। और Delhi को क्या घोषित किया गया, यूनियन टेरिटरी, ठीक है। और ये क्या बना, केंद्र शासित देश, केंद्र शासित प्रदेश घोषित हुआ, ठीक है। फिर क्या हुआ उसके बाद, नया Delhi को क्या बनाया गया, भारत का क्या है, कैपिटल है, राजधानी है। और यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट, मतलब बहुत सारे महत्वपूर्ण बिल्डिंग भी यहाँ पे है, जैसे कि पार्लियामेंट हाउस, राष्ट्रपति भवन है और सुप्रीम कोर्ट है। कहाँ पे स्थित है ये सब, Delhi में, ठीक है, नया Delhi में। और क्या है, यहाँ पे बहुत आ, जो हमारे ऑफिस भी है यहाँ पे, हमारे देश की जो रिप्रेजेंट करते हैं वो ऑफिस भी यहीं पे है, जैसे कि राष्ट्रपति का ऑफिस है, मुख्यमंत्री का और बाकी अदर मंत्री यहाँ पे रहते भी हैं, ठीक है।
People and culture. Delhi is cosmopolitan city. People from various state of India come here in search of work and settle here. Food item like tikki, chole bhature, go- golgappa and seekh kebab are popular popular all over the city. People from different culture are settled in Delhi. Hindi and English are the two main language for communication, but many other language are also spoken. It also celebrate festival of all the region of India. People लोग और उसके कल्चर, ठीक है, रहन सहन। Delhi में क्या है, बहुत ही अच्छा शहर है। यहाँ पे लोग बहुत अलग अलग राज्य के रहने के लिए, काम करने के लिए आते हैं, यहीं पे रह भी लेते हैं, ठीक है। और खाने के जो आइटम है जैसे कि टिक्की, छोले भटूरे, गोलगप्पा, सीख कबाब, ये सारी चीज़ें क्या है, बहुत ही इस सिटी में बहुत ही पॉपुलर है, ठीक है। लोग यहाँ पे रहते हैं, अलग अलग कल्चर कल्चर भी है और यहाँ पे रहते भी हैं, ठीक है। यहाँ मुख्यतः दो भाषा में बोली जाती है, लैंग्वेज है हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। लेकिन अदर लैंग्वेज भी यहाँ पे बोले जाते हैं। यहाँ पे बहुत सारे फेस्टिवल भी इस क्षेत्र में आ, सभी क्षेत्रों में भारत में क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। Major tourist tourist attraction of Delhi, मतलब प्रमुख क्या है, पर्यटक आकर्षण क्या Delhi का, ठीक है। Delhi has many historical monuments, religious building, amusement park. These attract tourist from all over the world to the some of the famous tourist attraction are Qutub Minar, Jama Masjid, Red Fort, India Gate and Humayun's tomb. Delhi में बहुत से ऐतिहासिक क्या है, स्मारक, बिल्डिंग्स है और पार्क है, ठीक है, जो क्या करता है ये पर्यटक को आकर्षण बनाता है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है, जिससे ये सिटी क्या है, बहुत ही आकर्षित बना हुआ है। कुछ जो फेमस क्या है पर्यटक क्या है, पर्यटक आकर्षण है, जैसे कि Qutub Minar, Jama Masjid, Red Fort, India Gate, Humayun tomb, ये सारे क्या है, स्मारक है जो Delhi को क्या बनाता है, पर्यटक को आकर्षक बनाती है ये सारे जो चीज़ है वो। The Qutub Minar, it is one of the oldest monument of Delhi. It is located in south Delhi, southern Delhi and it is India tallest minar. It is 234 meet high, uh, feet high. It is the uh, built in red stone and has five story within the same complex stand and iron pillar that has not rusted till now even after hundreds of years. Qutub Minar है जो आ, ये सबसे पुराना स्मारक है Delhi का और ये कहाँ पे स्थित है, दक्षिण भाग में Delhi का, ठीक है, साउथर्न में। कहाँ पे स्थित है, साउथर्न में।
दक्षिण में, ठीक है। इंडिया का सबसे टॉलेस्ट मीनार है, ठीक है। ये 234 फीट क्या है, हाई है। और ये किससे बना हो, बना है, रेड स्टोन से बना हुआ है और पाँच मंजिला है, ठीक है। इस जो सेम सेम है और इसमें जो पिलर है वो रेड आयरन से बना हुआ है और ये अभी भी क्या नहीं हुआ है, ख़राब नहीं हुआ है, ठीक है। सौ साल क्या हो गया, हो गया, लेकिन अभी भी ख़राब नहीं हुआ है। The Jama Masjid, it is the largest mosque in India. It was built by the Mughal ruler Shah Jahan. It is situated in old Delhi and made up of white and red stone. The courtyard of the mosque can hold up the twenty five thousand worshipper. यह है कुतुब मीनार, ठीक है। और ये है जामा मस्जिद। जामा मस्जिद जो है वो भारत का सबसे बड़ा मॉस्क्यू है, ठीक है, मस्जिद है। और ये इसने किसको, ये वाले जामा मस्जिद को मुग़ल के जो रूलर थे शाहजहाँ, उसने बनाए थे, ठीक है, उसने बनवाया था। ये Delhi में स्थित है और ये किससे बना हुआ है, वाइट और रेड स्टोन से बना हुआ है, ठीक है। और इसके, इसको आ, मस्जिद को बनाने के लिए ट्वेंटी पच्चीस हज़ार वर्शिप मिलकर इसको बनाए थे। सॉरी, इस मस्जिद में क्या है, कितने रह सकते हैं, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जो उपासक थे वो यहाँ पे रह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे होल्ड करके रख रह सकते हैं। जामा मस्जिद इतना बड़ा है। The Red Fort, the Red Fort was build by the Mughal ruler Shah Jahan in red stone. This fort serve as the residence of the Mughal emperor. Even sorry every year the prime minister hoist the Indian flag at the fort on Independence Day. Lal Qila जो है वो किसने बनाया था, मुगल के जो रूलर है शाहजहाँ ने, उसने बनवाया था रेड स्टोन से, ठीक है। ये क्या है, यहाँ पे हर साल जो प्राइम मिनिस्टर है वो जो इंडिया का झंडा है उसको फहराता है, ठीक है। कब, स्वतंत्रता दिवस में, ठीक है। The India Gate, it was built in memory of the brave soldier who died while fighting for the country's freedom. India Gate को किसकी याद में बनाया गया है, बहादुर सैनिकों की याद में बनाया गया है जो हमारे देश को आज़ाद कराने के के लिए अपने बाकी लोग से लड़े थे, ठीक है, उसके याद में इसको बनाया गया है, ठीक है। यह है रेड फोर्ट, लाल किला, ठीक है, और यह है इंडिया गेट। फिर आता है Rajghat. On the bank of Yamuna we have the Rajghat where Mahatma Gandhi was cremated. Rashtrapati Bhavan is located near India Gate at Rajpath.
Other interesting place to visit are Jantar Mantar, the Lotus Temple, Akshardham Temple, Birla Mandir and Nehru Planetarium. Old Delhi is also famous for its market place Chandni Chowk. It also famous for its Haveli who sells market, jewellery shop and street food. Rajghat कहाँ पे है? यमुना नदी के पास, ठीक है। जहाँ पे क्या हुआ है, आ, जो महात्मा गांधी है उसको, जहाँ पे क्या हुआ था राजघाट में जो महात्मा गांधी का दाह संस्कार हुआ था। राष्ट्रपति भवन जो है वो इंडिया गेट के किनारे राजपथ में है, ठीक है। और अदर जो बहुत इंटरेस्टिंग जगह है वो देखने लायक है, कौन कौन से है? जंतर मंतर है, लोटस टेम्पल है और नेहरू प्लानिटेरियम है, ठीक है। ये सब क्या है, देखने लायक जगह है। अक्षरधाम मंदिर है, ठीक है। ओल्ड Delhi क्या है, बहुत ही फेमस है, किसके लिए? मार्केट जगह के लिए। कहाँ है वो? चांदनी चौक, जहाँ पे मार्केट लगती है। और यहाँ पे हवेली भी है बहुत प्रसिद्ध प्रसिद्ध, ठीक है। होलसेल मार्केट है, ज्वेलरी शॉप है और स्ट्रीट फूड वाला सारी चीज़ें कहाँ पे हैं? ओल्ड Delhi में, ठीक है। Life style of Delhi. Delhi has been called Little India. People from all parts of India come to settle in the capital. Delhi is a place where diverse group of people live together. They have different culture, tradition, religion and language, but still all type of people live there with love and affection for each other. Delhi is a also green city with wide roads lined with trees. It has many park, gardens, shopping centers and stadiums here. Delhi metro is well connected. Every day hundreds peoples uh, of people travel across the city. अब क्या पढ़ेंगे? Delhi में जो रहते हैं उसकी लाइफ स्टाइल, उसकी ज़िंदगी कैसी चल है, ठीक है। Delhi को क्या कहा जाता है? लिटिल इंडिया, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ इंडिया के सारे जगहों के लोग इस राजधानी में आके रहते हैं और ये क्या करते हैं, एक अलग अलग उसके कल्चर अलग है, उसके लैंग्वेज अलग है, उसके रिलीजन अलग है। उसके बाद भी इन लोग क्या करते हैं, लोग यहाँ पे एक दूसरे के साथ प्यार से रहते हैं, ठीक है।
Delhi को ग्रीन सिटी भी कहा जाता है क्योंकि वहाँ पूरे रोड के किनारे में क्या लगा हुआ है? ट्री लगा हुआ है। और बहुत सारे पार्क है, गार्डन है, शॉपिंग सेंटर है, स्टेडियम है। यहाँ क्या है, Delhi में जो मेट मेट्रो से अच्छे से कनेक्टेड है और यहाँ हर दिन सैकड़ों लोग यहाँ पे इस जगह से क्रॉस करते, इस सिटी से ट्रैवल करते हुए क्रॉस करते हैं, ठीक है। समझ में आया?